करोनों हिंदु मजदूर सड़क पर पैदर और भुखे प्यासे मर रहे हैं कहां गए हिंदुओं की ठीके दार भगवा धारी भींकी मदद करने क्या नहीं आ रहे अब हिंदू खतरे में नहीं है क्या अब हिंदू ही नहीं बलकि हिंदू का परिवार हिंदू के बच्चे हिंदू की नौकरी हिंदू की जान भी खत्रे में है जिस देश के मजदूर हजारों किलो मीटर पैदा चलिक अपने घर जा रहे हों वहां का परधान मंत्री यात निभरता का भासर दे उससे क्या उमीद करोगे आज समझ में आजया हमारे पूरोजों ने 70 साल तक BJP को बोट क्यों नहीं दिया क्योंकि वह जानते थी इनकी अवकाद देश चलाने की नहीं बलकि हिंदू मसल्मान में धंगा कराने की है मेरी बात याद रखना भिंजडों से अवलाद और BJP से विकाज की उमीद केवाल आसा राम राम रहीम की बुफाओं में पैदा होने वाले अंदभक्ती कर सकते हैं तवा होकर भी तवाही नहीं दिखती है अंदभक्ती है जनाब इसकी दवाई नहीं बिखती धरम को धंदे में मिला दिया जा तो बड़ा फायदा है कि सान पचास रुपे लीटर गाय का दूद नहीं बेच पाता राम देव 90 रुपे लीटर गाय का मूत रिबेच लेता है जिनको लगता है भाजपा समाडों की पार्टी ये सही है क्योंकि सड़कों पर भूखे प्यासे रोते बिलगते मजदूर 90 परसंट दलित पिछड़े हैं यही उनका मदद ना मिल पाने का सबसे बड़ा कारण है एक बात याद रखना चाहे 16 मददूर मरें चाहे 16 हजार मददूर मरें सरकार पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा क्योंकि सरकार पूझी पतियों की है गरीबों की नहीं बटन दबा कर उंगली में स्याही देखकर खुस होना ही लोकतंत्र नहीं है अपने अधिकार के लि बात जब गरीब किसान वेरोजगार मज़दूर की होती है तो सबका खुझ पानी बन जाता है वीदेशों से जो उड़कर आ रहे हैं उनके लिए स्वागईं से पोस्टर बैन लगाय जा रहे हैं और जो साईकिल से पैदल चलकर आ रहे हैं उनके उपर डंड़े बरसाय जा गरीबों की दूर्दसा बता रही हिंदूस्तान में गरीब होना सबसे बड़ा पाप है एक बात याद रखना दुनिया का बिनास किस कारण से होगा हमें पता नहीं मगर हिंदूस्तान के बिनास के कारण घटिया नेता और विकाव का प्रकार होंगे पती मर जाए लेकिन सोतन विधवा नहीं होनी चाहिए वही हाल है अंधभक्तों का देश बरबाद हो जाए मगर मोदी हटना नहीं चाहिए हमारा देश बदल रहा है बुलट ट्रेन की जगा मजदूर पट्री पर चल ला है जब वह जिन्दा थे तो दो रोटी तक देने की सरकार की आउकात नहीं आज मरने के बाद पांच लाग का मुअबजा कौन खाएगा घर से निकले थे सपना पूरा करने के लिए किसको पता था घर जाना भी सपना बन जाएगा जब गरीब मजदूरों को पैदल सड़क खासों में कुचल कर मरना ही है तो PM के एर फंड में मिला दान किस काम का जो सरकार गरीब मजदूरों को घर तक पहुंचाने का ट्रेन का किराया तक ना दे सकी वो 20 लाग करोन का पैकेश क्या देगी एक बाद याद रखना बिखरेंगे जमी पर तो रमक छोड़ जाएंगे गरीब हैं तो क्या हुआ मरने के बाद भी गरीबी वाली महक छोड़ जाएंगे